अब हम आपको बताते हैं के प्रिजंटेशन में टेक्स को डुप्लिकेट किस तरह किया जाता है टेक्स को डुप्लिकेट करने के लिए हम कॉपी और पेस्ट के टूल इस्तेमाल करते हैं मसलन हमने कोई टेक्स लिखा जैसे वर्च्वल युनिवर्सिटी अब हम इसकी एक और डुप्लिकेट तयार करना चाहते हैं इसके लिए हम सबसे पहले इस टेक्स को सिलेक्ट करते हैं अब हम इसको कॉपी करते हैं इसके लिए आपको होम टैब में ये टूल नजर आ रहा है जिसे हम कॉपी टूल कहते हैं अब हम इस पर यानि कॉपी टूल पर क्लिक करते हैं या कीबोर्ट से कंट्रोल प्लस सी प्रेस करते हैं हमारा टेक्स्ट जो हमने सिलेक्ट किया हुआ है कॉपी हो गया है अब हम इसे पेस्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए हमें पेस्ट टूल का सहारा लेना पड़ेगा इसके लिए भी हमें दुबारा होम टैब की तरफ जाना होगा कॉपी टूल के बिलकुल साथ ही बाएं तरफ हमें ये टूल नजर आ रहा है इसे paste tool कहते हैं. Use cut and paste option to move text within the presentation. इससे पहले हमने सीखा कि किसी भी text की duplicate किस तरह तयार की जा सकती है. आईए, हम आपको बताते हैं कि किस तरह cut और paste tool को इस्तेमाल करके text को एक जगह से खत्म करके दूसरी जगह ले जाया जा सकता है. हम यहां तीन lines में text लिखते हैं, जैसा कि आपको screen पर नजर आ रहा है. This is a car. This is a bike. This is a truck. अब अगर हम चाहते हैं कि पहली line का text वहां से खत्म होकर तीसरी line में आ जाए, तो उसके लिए हम cut और paste tool की मदद लेते हैं. इसके लिए हमें home tab में copy tool के ऊपर ये tool नजर आ रहा है. इसे हम cut tool कहते हैं. सबसे पहले हम पहली line के text को select करते हैं. इसके बाद हम cut tool पर click करते हैं, या keyboard से control X को press करते हैं. जैसे ही हम cut tool पर click करते हैं, तो हमारा selected text यानि पहली line वहां से खत्म हो जाती है. अब हम चाहते हैं के यही line सबसे आखिर में आ जाए, तो हम cursor को आखरी line पर ले जाते हैं. अब हम home tab पर मौजूद paste tool पर click करते हैं, या हम keyboard से control V को press करने से भी cut शुदा text paste कर सकते हैं. ये देखिए, जैसे ही हम paste tool पर click करते हैं, तो हमारा text जो के हमने पहली line से खत्म किया था, वो सबसे आखिर में आ गया है. इस तरह हम cut और paste tool को इस्तेमाल करके, text को एक जगह से खत्म करके, दूसरी जगह ले जा सकते हैं. Delete the selected text अब हम देखते हैं कि powerpoint में selected text को किस तरह डिलीट किया जा सकता है. सबसे पहले हम यहाँ कोई text लिखते हैं. मसलन हम यहाँ software टाइप करते हैं. अब text को select करने के लिए हम mouse की मदद से इस पर double click करते हैं. यह देखिए, हमारा text select हो गया है. अब हम आपको बताते हैं कि इसको delete कैसे किया जा सकता है. कीबोर्ड पर मौजूद delete बटन की मदद से हम selected text को delete कर सकते हैं. यह देखिए, हमारा selected text delete हो गया. प्रिजन्टेशन में image को insert करना तो हम आपको पहले ही बता चुके हैं. इसी तरीके से आप एक image insert कर लें. इमिज को duplicate करने के लिए हम copy और paste के tool इस्तेमाल करते हैं. जैसा कि हम text को duplicate करने के लिए करते हैं. मसलन हमने कोई image insert किया, जैसा कि आप screen पर देख सकते हैं. अब हम इसकी एक और duplicate तयार करना चाहते हैं. तो इसके लिए हम सबसे पहले इस image को mouse की मदद से select करते हैं. जब हम mouse image के ऊपर लेकर जाते हैं, तो हमारे सामने ये एक निशान बन जाता है, जिसके चारों तरफ arrows बने हुए हैं. अब हम जैसे ही image पर click करते हैं, तो image के इर्दगिर्द दाइरे बन जाते हैं, जिसका मतलब ये है कि हमारा image select हो गया है. अब हम इसको copy करते हैं, जिसके लिए हमें पहले की तरह home tab की तरफ जाना पड़ेगा. आपको home tab में ये tool नजर आ रहा है, जिसे हम copy tool कहते हैं. अब हम इस tool पर, यानि copy tool पर click करते हैं, हमारा image जो हमने select किया हुआ है, copy हो गया है. अब हम इसे paste करना चाहते हैं, तो इसके लिए हमें paste tool का सहारा लेना पड़ेगा. इसके लिए भी हमें दुबारा home tab की तरफ जाना होगा. Paste tool से भी आप वाकिफ हैं, जैसा के हम आपको पहले बता चुके हैं. अब हम जैसे ही इस पर click करते हैं, तो ये देखिए, हमारे image की एक और duplicate बन गई है. इस तरहां हम image की किसी भी presentation के अंदर, copy और paste tool की मदद से duplicate तयार कर सकते हैं. इसके अलावा यही काम हम mouse को right click करके copy और paste की मदद से भी कर सकते हैं. अब हम text formatting के लिए home tab पर मौझूद font toolbox के बारे में सीखेंगे. font सबसे पहली option जो आपको इस toolbox में नजर आ रही है, उसे font कहते हैं. ये एक drop-down box है. इस arrowhead पर click करने से ये नीचे की तरफ खुल जाता है और आपको बहुत से font names नजर आते हैं. ये वो तमाम fonts हैं जो आपके computer system पर मौझूद हैं. आप अपनी मर्जी से अपनी पसंद का font चुन सकते हैं ताके अपनी presentation को एक अच्छी और खुबसूरत look दे सकें. दूसरी option जो आपको नजर आ रही है वो font size है. यहां भी आपकी पहली option की तरहा एक triangle या arrowhead नजर आ रही है. इसको click करने पर आपको मुख्तलिफ font sizes digits की सूरत में मिल जाते हैं जिनको आप अपनी जरूरत के मताबिक मुन्तखिब कर सकते हैं. इसमें आपको दो आइकॉन नजर आते हैं. एक बड़ा A और दूसरा छोटा A. बड़े A पर click करने से यह आपके selected text को दो दरजे या चार दरजे तक बढ़ा देता है. अगर आपके text का size 12 है और आप बड़े A पर click करते हैं तो इसका size 14 हो जाएगा. और अगर आप मुसलसल ऐसा करें तो पावर पॉइंट इस text का size 20 होने तक बतदरीज 2-2 का इजाफा करता रहेगा. लेकिन जब इसका size 20 हो जाएगा तो इजाफा 4 दरजे हो जाएगा. मिसाल के तौर पर अगर font size 20 हो तो आपके बड़े A को click करने पर इसका size 24 हो जाएगा. यहाँ आपको small A या छोटा A नजर आ रहा है. इस पर click करने से ये बड़े A के मुखालिफ काम करेगा. मसलिन अगर font size 32 है तो इसको click करने पर ये 4 दरजे छोटा हो जाएगा. यानि इसका size 28 हो जाएगा. और अगर font size 20 है तो छोटे A को click करने पर ये 2 दरजे छोटा हो जाएगा. यानि इसका size 18 हो जाएगा. Clear the formatting इस icon की सूरत कुछ यू है कि एक बड़ा A और एक छोटा A और इसके साथ eraser या rubber का निशान है. जैसा कि इसका नाम है Clear the formatting इससे साफ जाहर है कि ये selected text पर applied formatting को साफ कर देता है. फर्स करें अगर आपने selected text का font size बड़ा या छोटा किया है या उसे underline, italic, bold या कोई और format apply किया है. तो इस icon पर click करने से ये तमाम formatting खत्म हो जाएगी, जैसा कि आपने इसे पहली मर्तबा लिखा था. Bold ये icon English alphabet B जैसा होता है. इस पर click करने से ये आपके selected text को bold करता है. Bold आपके text को नुमाया करता है. ये option इसलिए इस्तिमाल होती है कि जब आप अपनी presentation में किसी लफ्स या line पर जोर देना चाहते हैं या देखने वालों को मुतवज़े करने या अलफास को नुमाया करने के लिए आप अपनी presentation में bold का इस्तिमाल कर सकते हैं. Italic ये icon English Alphabet I जैसा होता है लेकिन ये एक तरफ जुका हुआ होता है. Selected text पर इसके इस्तिमाल से वो text एक तरफ जुक जाता है जिससे वो दूसरे text से नुमाया दिखाई देता है. Underline Underline icon English Alphabet U की शकल का होता है लेकिन इसके नीचे एक लाइन लगी होती है. ये option Selected text के नीचे एक लाइन लगा देती है जिससे वो text नुमाया हो जाता है. Shadow Shadow की option आपके Selected text को नुमाया करती है. जैसा के इसका नाम Shadow है, इसके इस्तिमाल से आपके Selected text के नीचे एक साया बन जाता है, जिससे आपका text दूसरे हिससे से मुनफरिद नज़र आता है. इस icon की शकल English Alphabet S की मानिंद होती है और इसके नीचे इसका साया भी नज़र आता है. Strike Through Strike Through के icon की सूरत यूं होती है, जैसा के English के पहले तीन alphabets, यानी छोटे A, B, C और उनके दर्मियान एक line लगी होती है. वैसे तो कम्प्यूटर की दुनिया में Strike Through बहुत सी चीजों के लिए इस्तमाल होता है, लेकिन हम PowerPoint में text formatting सीख रहे हैं, इसलिए हम text के हवाले से बात करेंगे. Bold, Italic, Underline की तरहा Strike Through भी text को नुमाया करने के लिए इस्तमाल होता है. Character Spacing के आइकॉन की सूरत English के Alphabet AV की तरहा की होती है, लेकिन इसके नीचे Double Head Arrow होता है. जब हम कम्प्यूटर में किसी भी Application Software में कोई text लिखते हैं, हर एक Application Software Alphabet Characters के दर्मियान एक Default Space रखता है. लेकिन आप इस Space को कम या ज्यादा कर सकते हैं. इस आइकॉन के साथ भी एक Triangle होती है, जिस पर क्लिक करने से एक Drop Down Menu खुल जाता है, जिसमें आपके पास ये Options होती हैं. जैसा के Very Tight, Tight, Normal, Loose, Very Loose, More Spacing, आप इन में से कोई भी Option हस्बे जरूरत इस्तेमाल कर सकते हैं. Case इस Option के आइकॉन की सूरत भी बड़े A और छोटे A की तरह होती है. इसके जरीए आप अपने लिखे और Selected Text का Case तबदील कर सकते हैं. Case से मतलब ये है कि अगर आपने English में कुछ लिखा है और वो छोटे करेक्टर्ज में है तो बजाए इसके कि आप Caps Lock On करके उसे दुबारा लिखें, आप इस Option के साथ उसको बड़े करेक्टर्ज में तबदील कर सकते हैं. इस आइकॉन के साथ भी एक ट्राइंगल होती है, जिस पर क्लिक करने से आपको मुख्तलिफ आप्शन मुहया की गई हैं, जिनको आप अपने जरूरत के मताबिक इस्तमाल कर सकते हैं. Font Color Font Color के आइकॉन की सूरत English के पहले Alphabet A की तरह होती है, और इसके नीचे एक Color बार होती है. इसके साथ भी ट्राइंगल होती है, जिस पर क्लिक करने से एक Color Palette जाहर होती है. इसमें मुख्तलिफ रंग होते हैं, जिनको आप अपनी मर्जी से अपनी जरूरत के मताबिक इस्तमाल कर सकते हैं. इसके अलावा, Font Toolbox में आपको नीचे की तरफ एक तिर्चा Arrow नजर आ रहा है, जिसको क्लिक करने पर आपको एक Dialog Box नजर आता है. इसमें तक्रीबन वो तमाम Options होती हैं, जो हमने अभी सीखी हैं. सिर्फ दो तीन Options का इजाफा है, जिनहें हम अभी सीखेंगे. Underline Type इस Option में आपको Underline के मुख्तलिफ डिजाइन्स नजर आ रहे हैं, जिनको आप अपनी जरूरत के मताबिक इस्तेमाल कर सकते हैं. Underline Color इस Option में आप Underline के मुख्तलिफ रंगों का इंतखाब कर सकते हैं. Superscript and Subscript अगर आपने रियाजी के सवालात या Equation लिखनी हो और उसमें किसी की Power या Base Value लिखनी हो, तो आप Superscript और Subscript इस्तेमाल कर सकते हैं. Use Spell Check for Presentation Text अब हम आपको बताते हैं कि स्लाइड में Spell Check Program को किस तरह इस्तेमाल किया जाता है, और जहां जरूरत हो, वहां Changes किस तरह की जाती हैं. मसलन हम स्लाइड में कोई लाइन लिखते हैं, जैसे Virtual University of Pakistan. इस लाइन में University के Spellings गलत हैं और इसके नीचे एक सुर्ख लाइन भी आ गई है. हम आपको बताते हैं कि किस सरह Spell Check Program को यूज़ करके ये Spellings सही कर सकते हैं. इसके लिए हम Review Tab में से Spelling की कमांड पर क्लिक करते हैं या कीबोर्ड पर मौझूद F7 की प्रेस करते हैं. ये देखिए, Spelling की कमांड पर क्लिक करने से हमारे सामने एक बॉक्स ओपन हो गया है जिसमें सबसे उपर Not in Dictionary के नाम से एक आप्शन नजर आ रही है और इसके आगे एक बॉक्स है जिसमें हमें वो Spelling नजर आ रहे हैं जो के घलत हैं. और इसके नीचे हमें Change To के नाम से एक आप्शन नजर आ रही है जिसके आगे बॉक्स में सही Spelling दिये गए हैं. और इसके नीचे हमें Suggestions के नाम से एक आप्शन नजर आ रही है जिसमें हमें सही Spelling के बारे में Suggestion दी जा रही है. अब हम अगर ये spelling ठीक करना चाहें तो इसके लिए हमें change के नाम से एक button नजर आ रहा है हम इस पर click करते हैं Change के button पर click करते ही university के spelling ठीक हो जाते हैं और इसके नीचे से सुर्ख line भी खत्म हो जाती है इस तरह हम spell check program को use करके अपनी जरूरत के मताबिक spelling ठीक कर सकते हैं Graphics and Charts इस lesson में हम आपको बताएंगे कि slide में मुख्तलिफ objects मसलन, lines, rectangle, circle वगेरा को किस तरह ड्रॉ किया जाता है आप जान जाएंगे कि मुख्तलिफ objects में color किस तरह फिल किये जाते हैं और इनका size किस तरह चेंज किया जाता है इन objects को move किस तरह किया जाता है और slide में chart किस तरह create किया जाता है Draw the objects आईए हम आपको बताते हैं कि slide में different lines को किस तरह एड़ किया जाता है इसके लिए home tab में मौझूद drawing group में हमें ये option नजर आ रही है जिसकी मदद से हम slide में lines लगा सकते हैं अब हम इन styles में से ये line style मुंतखिब करते हैं तो cursor की शकल change होकर plus sign की शकल इखतियार कर लेती है अब mouse की मदद से dragging करते हुए हम line लगा सकते हैं move lines in a slide अब हम आपको बताते हैं कि slide में lines को move किस तरह किया जा सकता है इसके लिए सबसे पहले हम एक line को draw करके इसको select करते हैं और इसके बाद mouse की मदद से line को पकड़ कर dragging करते हुए line को एक जगा से दूसरी जगा move करा सकते हैं इसके इलावा keyboard पर मौजूद arrow keys की मदद से भी हम lines को select करने के बाद move कर सकते हैं change the line color and width अगर आप किसी shape का color change करना चाहते हैं या इसकी width में कोई modification करना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले हम एक rectangle को draw करके इसको select करते हैं home tab में drawing tool bar में हमें shape color के नाम से ये एक option नज़र आ रही है जिसके आगे एक छोटा सा arrow बना हुआ है जैसे ही हम इस arrow पर click करते हैं तो हमारे सामने मुख्तलिफ colors आ जाते हैं जिसमें से हम कोई भी color select करके rectangle के color को change कर सकते हैं और अगर इसी तरह हम line की width में कोई modification करना चाहते हैं तो ऐसा कर सकते हैं इसके लिए हम mouse की मदद से line पर double click करते हैं line पर double click करने से हमारे सामने format का tab open हो जाता है जिसमें से हम style shapes पर click करते हैं इसमें हमें मुख्तलिफ style और width की option नजर आ रही है किसी option को select करने से line की width और style बदल जाते हैं add various forms of shape, boxes, circles to a slide इसके लिए home tab में drawing में हमें shape की option नजर आ रही है मसलन अगर हम shape पर click करते हैं तो हमारे पास shape की एक menu खुल जाती है यहां हम अपनी मर्जी की कोई भी shape select करके slide में add कर सकते हैं rotate और flip a drawn object in the slide अब हम आपको बताते हैं कि slide में किसी भी object मसलन rectangle, circle, line वगएरा को rotate किस तरह किया जाता है सबसे पहले हम इन में से कोई भी एक object मसलन rectangle draw करते हैं यह देखिए rectangle को draw करने के बाद इसके इर्दगिर्द सुफेद दाइरे से बन गए है जिनकी मदद से rectangle को छोटा बड़ा किया जा सकता है लेकिन इन सफेद दाइरों के इलावा सबसे उपर एक सबस दाइरा भी है जिसकी मदद से हम किसी भी object को rotate यानी घुमा सकते हैं करसर इस दाइरे के करीब ले जाने से करसर की शकल change होकर एक गोल arrow की शकल इख्तियार कर लेती है अब अगर आप mouse का button दबा कर रखते हुए इसको हरकत देंगे तो rectangle rotate होना शुरू हो जाएगी Change the attributes of the shape, change the color and line type of the shape अब हम आपको बताते हैं कि इन shapes यानी rectangle, circle वगेरा के attributes को किस तरह change किया जा सकता है यानी इनमे color किस तरह फिल किये जाते हैं और इनकी line type यानी borders को किस तरह चेंज किया जाता है मसलन हमें एक circle draw करते हैं, अब अगर हम चाहते हैं कि इसमें कोई color भी आ जाए तो इसके लिए drawing tool group में shape fill के नाम से ये एक option मौजूद है, जिसके आगे एक छोटा सा arrow बना हुआ है जैसे ही हम इस पर click करते हैं, तो हमारे सामने मुख्तलिफ colors आ जाते हैं अब हम इसमें से कोई भी color select कर सकते हैं मसलन हम blue color select करते हैं ये देखिए, जैसे ही हमने blue color को select किया, तो इस circle का रंग जो हमने draw किया है, blue हो गया है अब अगर हम चाहते हैं कि इस circle का style change हो जाए, तो इसके लिए हम circle पर double click करते हैं तो ribbon में format tab खुल जाएगा अब आप shape styles में से कोई भी style select करके इस circle का style तबदील कर सकते हैं इसका रंग, outline का रंग और effects लगा सकते हैं ये देखिए, इन मुख्तलिफ options के जरीए, हम किसी shape को किस तरह change कर सकते हैं चार्ट एक ऐसा टूल होता है, जिसके जिरिये हम अपने data को graphically दिखा सकते हैं चार्ट के जिरिये, आप अपने audience को numbers और figures के पुशीदा मतलब और उनमें मवाजना करवा सकते हैं सबसे पहले हम आपको थोड़ा सा चार्ट के मुख्तलिफ एक्साम के बारे में बताते हैं ये तमाम किस्म के चार्ट आपको powerpoint में मुयस्सर हैं और उन्हें आप अपनी जरूरत के मताबक इस्तेमाल कर सकते हैं अब चार्ट के मुख्तलिफ हिस्सों के बारे में आपको बताते हैं ताइटल आफ दे चार्ट यानि चार्ट का टाइटल वर्टिकल एक्सिस इसको आम तोर पर वाई एक्सिस का नाम भी दिया जाता है डेटा सीरीज ये हिस्सा आपके चार्ट में मौजूद डेटा पॉइंट को जाहर करता है लेजन्ड इसमें आप अपने चार्ट में दिये गए डेटा के बारे में कुछ एहम मालूमात लिखते हैं और ये आम तोर पर एक्स एक्सिस के बारे में होता है कि कौन सा डेटा किस कैटिगरी में आता है और चार्ट में क्या स्केल इस्तमाल किया गया है वगेरा अब हम आपको बताते हैं कि स्लाइड में चार्ट किस तरह क्रियेट करते हैं इसके लिए हम Insert के टैब पर क्लिक करते हैं. Insert के टैब में हमें Illustration का ग्रुप नज़रा रहा है. इसमें हमें Chart की Option नज़रा रही है. जैसे ही हम इस Chart Option पर क्लिक करते हैं, तो हमारे सामने एक और Dialog Box ओपन हो जाता है. ये Insert Chart का Dialog Box है. इसमें बाएं जानेब हमें मुख्तलिफ Templates नज़रा रहे हैं और दाएं जानेब हमें हर Template से मुतालिका Style नज़रा रहा है. इस Template Menu में से अपनी जरूरत के मुताबिक कोई से Style सिलेक्ट करें और OK का बटन दबा दें. अब हम इसमें Text लिखते हैं. इसको Resize और इसकी Location भी तबदील कर सकते हैं. इसके लिए हम Insert के Tab में से चार्ट की Command पर क्लिक करके एक चार्ट बनाते हैं. और अगर हम इस चार्ट की टाइप को चेंज करना चाहते हैं, तो इसके लिए हम इस पर Right Click करते हैं. Right Click करने से आपके सामने एक Dialog Box ओपन हो गया है. इस Dialog Box में से हम चार्ट टाइप को चेंज कर सकते हैं. मसलन, Column Chart, Bar Chart, Line Chart, Pie Chart वगेरा. आप इसमें से जो चाहें वो टाइप सेलेक्ट करें और OK के बटन पर क्लिक कर दें. मसलन, हम इसमें से Pie Chart पर क्लिक करते हैं. ये देखिए, Pie Chart पर क्लिक करने से बार चार्ट तबदील होकर Pie Chart हो गया है. इस तरह हम मुख्लिफ किसम के चार्ट स्लाइड में बना सकते हैं. पहले हम आपको बताते हैं कि इमिज का साइज किस तरह चेंज किया जाता है. जब भी हम कोई इमिज अपनी स्लाइड में इंसर्ट करते हैं, तो उसके गिर्द सफएद दाइरे से बन जाते हैं. अट जैसे ही हम करसर इन दाइरों के करीब ले जाते हैं, तो करसर की शक्ल चेंज हो जाती है. अब हम जिस तरफ से इमिज का साइज छोटा या बड़ा करना चाहते हैं, वो कर सकते हैं. यानि करसर की मदद से इन एरों को पकड़के ड्रैग करने से इमिज को छोटा या बड़ा कर सकते हैं. और अगर हम इमिज को मूव करना चाहते हैं, तो माउस से ड्रैग करते हुए इसको एक जगा से दूसरी जगा मूव कर सकते हैं. या इमिज को सिलेक्ट करके कीबोर्ड पर मौजूद एरों कीस की मदद से भी इमिज को मूव किया जा सकता है. अब हम आग को बताते हैं कि स्लाइड बे मुख्तलिफ आबजेक्ट्स, मसलन, स्प्रेडशीट, ग्राफिक फाइल्स वगएरा किस तरह इमिज करते हैं. इसके लिए हम इंसर्ट के टैब से अबजेक्ट की कमांड पर क्लिक करते हैं. अबजेक्ट की कमांड पर क्लिक करने से हमारे सामने एक बॉक्स आ जाता है, जिसमें हमें दो आप्शिन्स, क्रियेट न्यू और क्रियेट फ्रॉम फाइल के नाम से नजर आ रही हैं. इसमें से हम क्रियेट फ्रॉम फाइल की आप्शिन पर क्लिक करते हैं. Create from File की Option पर क्लिक करने से Box चेंज होकर ये शकल इख्तियार कर लेता है इसमें हमें Create from File के सामने एक खाली Box नजर आ रहा है जबकि इसके नीचे Browse का Button भी मौझूद है Browse के Button पर क्लिक करने से हमारे सामने एक Box ओपन हो जाता है जिसमें बहुत सी Files नजर आ रही है इसी दूसरी Files शामिल है अब हम इसमें से जो Object इंपोर्ट करना चाहते हैं इसको Select करते हैं और OK के Button पर क्लिक करते हैं मसलन हम ये Spreadsheet सेलेक्ट करके OK के Button पर क्लिक करते हैं OK के Button पर क्लिक करने से हम दुबारा Create from File वाले Box पर आ गये हैं और अब इसके सामने इस Object का तमाम पात नजर आ रहा है जो के हम Import करना चाहते हैं इसके बाद हम OK के Button पर क्लिक करते हैं OK के Button पर क्लिक करने से हम दुबारा PowerPoint की Window पर आ जाते हैं ये देखिए, Slide में वो Spread Sheet आ गई है जो हमने Import की है इस तरह हम मुख्लिफ Objects Import कर सकते हैं Copy an Imported Object to a Master Slide अब हम आपको बताते हैं के एक Import किये हुए Object को Master Slide में किस तरह Copy किया जाता है सबसे पहले तो हम एक Master Slide open करते हैं Master Slide open करने के बाद हम इसमें एक Object Import करते हैं किसी भी Object को Import करना तो आपको आही गया होगा जैसा कि हम पहले ही आपको बता चुके हैं Object Import करने के बाद हम Master View close कर देते हैं अब ये Object हमारी Master Slide में Copy हो गया है अब हम जितनी भी Slides Insert करेंगे इसमें हर Slides में ये Object मौजूद होगा इस तरह हम Object को Import करके Master Slide में Copy कर सकते हैं Add Border Effects to an Object or Picture अब हम आपको बताते हैं कि किसी Picture और Object पर Border Effects किस तरह Add किये जाते हैं यानि इसके Border पर किस तरह मुख्तलिफ Styles एपलाई कर सकते हैं मसलन हम कोई Spreadsheet इंपोर्ट करते हैं अब अगर हम इसके Border पर कोई Effect लगाना चाहते हैं तो किस तरह लगा सकते हैं इस Object पर Right Click करने से हमारे सामने एक Menu ओपन हो जाता है Format Object की Command पर क्लिक करने से हमारे सामने एक Box ओपन हो जाता है इसमें से हम Line Colors या Line Styles के टैब पर क्लिक करते हैं जिसमें से हम दूसरी Option यानि Solid Line में से हम इस Object के Border पर मुख्तलिफ Style अपलाई कर सकते हैं मसलन लाइन में कलर दे सकते हैं, इसका Style चेंज कर सकते हैं और इसका Weight या Transparency कम या ज्यादा कर सकते हैं हम अपनी मर्जी से इस में से जो Style देना चाहते हैं, उसको Select करते हैं और Close के Button पर क्लिक करते हैं ये देखिए, इस Object के Border चेंज होकर वैसे ही हो गए हैं जो के हमने Select किये हैं Printing and Distribution Slide Orientation को किस तरह चेंज किया जाता है? Presenter के लिए Slide में Notes किस तरह एड़ किये जाते हैं? Spell Check Program को किस तरह यूज किया जाता है? Slide को मुख्लिफ Views में किस तरह प्रिंट किया जाता है? सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि आप Slide Presentation के लिए एक Suitable Output Format किस तरह सिलेक्ट करते हैं? इसके लिए हम Design टेब में Page Setup की कमांड पर क्लिक करते हैं. आपके सामने Page Setup का Dialog Box ओपन हो गया है. इसमें सबसे पहले आपको Slides Sized For के नाम से एक Option नजर आ रही है. और इसके नीचे एक Box नजर आ रहा है जिसके आगे एक Arrow बना हुआ है. आईए, हम इस Arrow पर क्लिक करते हैं. Arrow पर क्लिक करने से हमारे सामने एक List ओपन हो गई है, जिसमें हमें मुख्तलिफ Output Formats नजर आ रहे हैं. आप इसमें से वो Output Format सिलेक्ट कर सकते हैं, जो के आपको अपनी Presentation के लिए सूटिबल लग रहा है. आप इसमें से कोई भी Format सिलेक्ट करके OK के बटन पर क्लिक करें. आप देख रहे हैं कि आपकी Presentation Slide का Format चेंज हो गया है. Change Slide Orientation Landscape और Portrait आईए, अब हम आपको बताते हैं कि Slide की Orientation यानि Direction या Position को किस तरह चेंज किया जा सकता है. Slide को दो तरह की Direction में चेंज किया जा सकता है. Landscape और Portrait By default, Slide की Direction Landscape होती है. यानि जब हम PowerPoint को Open करते हैं, तो Slide Landscape होती है. हम आपको बताते हैं कि Slide को Portrait किस तरह किया जाता है. इसके लिए हम सबसे पहले Design Tab में Page Setup पर क्लिक करते हैं. जैसे ही हम Page Setup की Command पर क्लिक करते हैं, हमारे सामने एक Dialog Box ओपन हो जाता है. जिसमें दाएं तरफ आपको Orientation Slides के नाम से एक Option नजर आ रही है, जो के इस वक्त Landscape है. हम इसमें से Portrait की Command को Select करते हैं और OK के बटन पर क्लिक करते हैं. ये देखिए, जैसी हम OK के बटन पर क्लिक करते हैं, Slide Orientation Landscape से Change होकर Portrait हो गई है. इस तरह हम Slide की Orientation को Change कर सकते हैं. जब हम कोई Presentation तयार कर लेते हैं, तो उसके मुख्लिफ Preview भी देख सकते हैं. सबसे पहले हम Outline के बारे में बताते हैं. लेफ्ट पैन में Outline के टैब में क्लिक करने से आपको Presentation की तमाम Outlines नज़राती हैं. Slide Sorter View देखने के लिए हम View के टैब में से Slide Sorter की Command पर क्लिक करते हैं. ये देखिए, जैसे ही हम Slide Sorter की Command पर क्लिक करते हैं, तो हमारी Presentation का View, Slide Sorter View में चेंज हो गया है. और अगर हम Notes Page View देखना चाहते हैं, तो View के टैब ही में से Notes Page की Command पर क्लिक करते हैं. ये देखिए, आपके सामने Notes View नजर आ रहा है. इस तरह हम Slide के मुख्लिफ Preview देख सकते हैं. Print Slides in Various Views and Outputs. हम Slides को मुख्लिफ Views में Print कर सकते हैं. इसके लिए हम कोई Presentation ओपन करते हैं, जिसमें Different Slides हों. अब हम इसको Print की Command देते हैं. जिसके लिए हम File के Tab में से Print की Command पर क्लिक करते हैं या Keyboard की मदद से Ctrl प्लस P प्रेस करते हैं. ये देखिए, जैसे ही हमने Print की Command पर क्लिक किया है, हमारे सामने एक Menu आ गया है. इस Menu में हमें Print, Printer और Settings के नाम से Options नज़र आ रही हैं. Print की Option में आपको Copies की Option नज़र आ रही है. इसका मकसद ये है कि आप इस मुतालिका Presentation Document की कितनी Copies प्रिंट करना चाहते हैं. प्रिंट के बटन से Presentation Document प्रिंट हो जाएगा. इससे नीचे, प्रिंटर में आप अपने प्रिंटर की Settings या जिस प्रिंटर के जरीए Print लेना है, उसको Select कर सकते हैं. प्रिंटर से नीचे Settings की Option है, जिसमें आपको ये Drop Down List नज़र आ रही है. इस लिस्ट में पहले से आपको Print All Slides की Options Selected नज़र आ रही है. इसके जरीए आप Presentation में मौझूद तमाम Slides प्रिंट कर सकते हैं. इसको क्लिक करने पर आपको Print Current Slide, Print Selection और Print Custom Range की Options नज़र आती हैं. आप इन Options को अपनी जरूरत के मुताबिक Select करके इस्तेमाल कर सकते हैं. Slides Text Box में आप Slide Number के हिसाब से Slides को Print कर सकते हैं. इसके नीचे एक और Drop Down लिस्ट है. इस लिस्ट के जरीए आप एक पेज पर एक या एक पेज पर दो या मुखतलिफ Options के मुताबिक Slides का Print ले सकते हैं. इसमें आपके पास Slides को Frame, Fit to Page और High Quality Print की Options मौजूद हैं. Collated की List के जरीए आप अपनी Slides को Group-wise कंबाइन करके Print ले सकते हैं. यानि आप Slides का Set Define करके जैसे 123 या 111, 222, 333 के हिसाब से Print ले सकते हैं. Color Dropdown List में आप Select कर सकते हैं कि आपने Presentation Document को Black & White Print करना है या Color Print लेना है. इस लेसन को करने के बाद आप जान जाएंगे के Slide में Animation Effects किस तरह लगाये जाते हैं? इन Effects को Change किस तरह किया जाता है? और Slide में Transition Effects किस तरह एड किये जाते हैं? Preset Animation पहले से दिये गए Effects और Animation सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि Slide में Animation Effects किस तरह लगाये जाते हैं? इसके लिए हम Slide में कुछ लिखते हैं मसलन हमने यहां पाकिस्तान लिखा और फिर इस टेक्स्ट को Select करते हैं और इसके बाद Ribbon में से Animations के टैब पर क्लिक करते हैं Animation के टैब में हमारे पास मुख्तलिफ Options नजर आ रही हैं जैसे Advanced Animation Timings Preview Animation Preview के जरीए आप Animation का Preview देख सकते हैं Animation के Menu में Arrow पर क्लिक करें तो Animations की एक लंबी लिस्ट आपके सामने आ जाती है इस लिस्ट में मुख्तलिफ किसम के Effects और Animations हैं आप Selected Object या Text पर कोई भी Animation लागू करके देख सकते हैं ये देखें Swivel की Animation लगाने से पाकिस्तान लिखा हुआ किस तरह से Animate हो गया इसी तरह आप अपनी पसंद और जरूरत के मुताबिक Animation सिलेक्ट करके Text पर लगा सकते हैं ये तमाम Animation Effects हैं जो कि हम स्लाइड में Add कर सकते हैं हम इसमें से Text पर क्लिक करते हैं और एक Effect लगाते हैं कि Effect लगाते ही Timing Option एनेबल हो गई और इस Effect के मुख्तलिफ Properties आ गई हैं जिसमें सबसे पहले Start के नाम से एक Command है और इसमें On Click लिखा हुआ है और इसके शुरू में Mouse बना हुआ है जिसका मतलब ये है कि जब हम Mouse क्लिक करें तो ये Effect चले इसी तरह Duration और Delay के नाम से दो और Options मौजूद है यानि इस Effect की Duration क्या हो और ये Effect कितनी देर नज़र आता रहे